आलू अगर बाईस रुपए किलो है, मेरे पास दस रुपए हैं, तो दुकानदार कितने ग्राम आलू देगा? जी हाँ फ्रेंड्स, ये हमारे रोजाना काम आने वाला रोज रोज काम का हिस्सा है, कैलकुलेशन का हिस्सा है। तो आइए देखते हैं हम इसको कैसे करते हैं फ्रेंड्स। हम इसको दो दो तरीके से करेंगे। हम यहाँ कैलकुलेटर ट्रिक भी देखेंगे और यहाँ पर हम दिमाग में भी सॉल्व करेंगे। तो आइए देखते हैं फास्ट ट्रिक में क्या है। तो देखिए यहाँ पर देखिए भाव क्या है, भाव दिया हुआ है बाईस रुपए किलो। क्या दिया हुआ है? भाव बाईस रुपए किलो। ठीक है, हम क्या करेंगे, हम इससे एक टेबल बनाएंगे। देखिए हम सभी जानते हैं कि एक किलो में होते हैं एक हज़ार ग्राम। क्या होते हैं? एक हज़ार ग्राम। तो हम फटाफट से जैसे ही हमें भाव पता चलेगा हम एक टेबल बनाएंगे और यहाँ पर टेबल किस तरह का होगा देखिएगा। बाईस रुपए में हमें मिलेंगे एक किलो, मतलब कि एक हज़ार ग्राम। ठीक है, कितना? एक हज़ार ग्राम। तो यहाँ पर हम एक हज़ार ग्राम लिख लेंगे। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पीछे से जीरो हम हटाएंगे तो ये सौ ग्राम बन जाएगा और यहाँ पर हम पीछे से एक अंक पर दशमलव लगा देंगे और दशमलव के बाद सबसे पीछे जीरो लगा देंगे तो ये हो जाएगा दो रुपये बीस पैसे में मिलेंगे सौ ग्राम। फिर से हम यही तरीका अपनाएंगे, हम यहाँ से एक जीरो और भी हटा देंगे और यहाँ पर हम दशमलव एक अंक आगे की तरफ खिसका देंगे तो ये हो जाएगा दशमलव दो दो रुपये। इसी तरह से यहाँ से फिर से हम एक जीरो हटाएंगे और दशमलव फिर से आगे खिसकाएंगे तो ये हो जाएगा, आगे कुछ भी नहीं है तो देखिए जीरो छिपा हुआ है तो ये हो जाएंगे जीरो दशमलव दो रुपये। तो इस तरह से ये टेबल हम अपने माइंड में ही बना लेंगे फटाफट। बाईस रुपये में अगर मिलते हैं एक हज़ार ग्राम यानी कि एक के जी, तो इसका मतलब दो रुपये बीस पैसे में मिलेंगे सौ ग्राम, बाईस पैसे में मिलेंगे दस ग्राम, दो पैसे में मिलेंगे एक ग्राम। अब यहाँ पर हमें दस रुपये में चाहिए, हमें कितने में चाहिए? दस रुपये में। ठीक है, तो दस रुपये में चाहिए तो देखिए हमको क्या काम करना है। देखिए यहाँ पर अगर बाईस रुपये में मिल रहा है एक हज़ार ग्राम तो ग्यारह रुपये में कितना मिलेगा? तो यहाँ पर देखिए ग्यारह रुपये में कितना मिलेगा, ये मिलेगा पाँच सौ ग्राम। कितना मिलेगा? पाँच सौ ग्राम। अब देखिए यहाँ पर अगर हम लोग ध्यान से देखें तो देखिए यहाँ ग्यारह रुपये है, एक रुपये यहाँ ज़्यादा है। तो हम क्या काम कर रहे हैं, ये जो बाईस पैसे है इस बाईस पैसे को हम क्या कर रहे हैं, चार गुना कर ले रहे हैं, यानी कि चार से गुना कर ले रहे हैं। ठीक है, तो अब जब चार गुना करेंगे तो ये हो जाएंगे अट्ठासी पैसे। कितने हो जाएंगे? अट्ठासी पैसे।
अब 88 पैसे में कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे 40 ग्राम। कितने हो जाएंगे, 40 ग्राम। ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पर इसका हमने चार गुना कर दिया है, तो 88 पैसे में हो गए कितने, 40 ग्राम। अब देखिए बाकी के जो 12 पैसे बच रहे हैं उसका हम निकालेंगे इससे, तो इसका हमें कितना गुना करना पड़ेगा, 6 गुना, दो छंग बारह, तो यहाँ पे ये हो जाएंगे 6 ग्राम। तो टोटल यहाँ से 46 ग्राम एक रुपए में हमारे मिलेंगे, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं 1.00 आएगा 88 और 12 जोड़ने पर, और इसमें टोटल यहाँ हो जाएंगे इनको ऐड करने पर 46 ग्राम। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 40 और 6 46 ग्राम मिलेंगे एक रुपए में। यहाँ हम जैसे ही माइनस करेंगे तो यहाँ पर कितने आ जाएंगे, ये आ जाएंगे चार सौ चौवन ग्राम। तो देखा आपने, चार सौ चौवन ग्राम दुकानदार हमको देगा। आइए कैलकुलेटर ट्रिक देख ले रहे हैं। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर हमें रुपए से निकालना है मात्रा, ठीक है, यानी रुपए से दस रुपए में कितना मिलेगा। तो आप समझिए कि जब आपको पैसा दे दे और ग्राम पूछा जाए तो ऐसे कंडीशन में जो आप मात्रा निकालेंगे प्रोडक्ट की, प्रोडक्ट की जो मात्रा निकालेंगे, जो वस्तु की मात्रा निकालेंगे, वो कैसे निकालेंगे। यहाँ पर आपको मात्रा निकालने के लिए ये ध्यान रखना पड़ेगा कि हम मात्रा निकाल रहे हैं तो हमें ये जो भाव बताया गया है इसका हमें ये जो मात्रा एंटर करना पड़ेगा। तो देखिए किलो होता है, तो यहाँ पर हम इसको किलो को ग्राम में बना लेंगे। यहाँ पर हम सबसे पहले एक हज़ार एंटर करेंगे, यहाँ पर इसके बाद डिवाइड लगाएंगे, यहाँ पर भाव kg का हम एंटर करेंगे और इसके बाद जितने भी रुपए का चाहिए उसका हम गुणा जैसे ही करेंगे फटाफट से हमारा मात्रा निकल कर आ जाएगा। तो आइए हम लोग कैलकुलेटर एंट्री करते हैं और देखिएगा हम लोगों का चार सौ चौवन ग्राम आता है कि नहीं आता। तो देखिए यहाँ पर हम निकालना चाहते हैं दस रुपये में, कितने में, दस रुपये में, ठीक है। तो यहाँ हम सबसे पहले एक हज़ार एंटर कर देंगे। ये एक हज़ार क्या है, एक किलो में जो एक हज़ार ग्राम है वही है। यहाँ पर डिवाइड लगाएंगे, यहाँ भाव कितना है बाईस रुपये किलो, तो हम यहाँ बाईस एंटर करेंगे। इसके बाद अब यहाँ पर हमें कितने रुपए का चाहिए, दस रुपए का, तो जैसे ही हम दस एंटर करेंगे आप देख सकते हैं चार सौ चौवन दशमलव और ढेर सारा आ रहा है। लेकिन जब बात ग्राम में हो तो हम दशमलव के पीछे का छोड़ देते हैं, चार सौ चौवन ग्राम हमें मिलेगा दस रुपए में। तो इस तरह से रुपए से ग्राम का हम हिसाब निकाल सकते हैं।